राश्टिये शेख्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिषत केंद्रिये शेख्षिक प्राध्युकी की संस्थान दौरा प्रस्तुते द्धनी कारिक्रमों की शंखला क्या है हमारी चारों ओर। क्या है हमारे चारों और भूगोल शिक्षण के कारिक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्धमिक कक्षा के छात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारिक्रम NCERT दौरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्शक है संसाधनों का वर्गी करण विशाय वस्तु के आधार पर संसाधनों को तीन बर्गों में विभाजित किया जा सकता है प्राकृतिक, मानवीय तथा सांस्कृतिक संसाधन मनश्य की आवशक्ताओं को पूरा करने में समर्थ जैव भौतिकी परियावरण के तत्वों को प्राकृतिक संसाधन कहते हैं आर्थिक तंत्र के बाहर से प्राप्त होने वाले जैव और अजैव पदार्थी प्राकृतिक संसाधन हैं जिन्हें मानव अपनी आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए कच्चे माल के रूप में उप्योग करता है प्राकृतिक संसाधनों को इस प्रकार भी परिभाशित किया जा सकता है वस्त्वों के उत्पादन और उप्योग के कारकों के रूप में आसानी से उप्योग के योग्य प्रकृतिक लक्षन और उत्पाद प्राकृतिक संसाधन है प्राकृतिक संसाधनों में भावतिक लक्षन जैसे भूमी, जलवायू, जल, म्रिदा, खानेज तथा जैविक बदार्थ जैसे वरास्पति, वन्यजीव और मत्यक्षेत्र शामिल है मानविय संसाधन लोगों की संख्या और गुणवत्ता मानव संसाधनों का निर्माण करते हैं लोगों की एक निवधारित संख्या और गुणवत्ता की घटने पर विकास की गति धीमी भी पड़ जाती है निरक्षर और कुपोशित जनसंख्या तथा विरल जनसंख्या से विकास के मार्ग में बाधाएं खड़ी हो जाती है सिध्धान्त तह मनुष्यों को एक संसाधन नहीं मानना चाहिए वे तो स्वयम उद्देश्य लक्ष हैं जिनके चारों और विकास के कारिय चलते रहते हैं सांस्कृतिक संसाधन प्राकृतिक संसाधन तब तक संसाधन नहीं बनते जब तक मानव उन्हें संसाधनों के रूप में नहीं पहचांगते प्राकृतिक परिखटनाओं का संसाधनों के रूप में ज्ञान, सांस्कृतिक विरासत जैसे ज्ञान, अनुभव, कौशल, संगठन, प्रोध्योगी की आदी पर निर्भर करता है इस प्रकार संसाधनों की एक सांस्कृतिक संकल्पना भी है मनुष्यों की आवश्यक्ता और योग्यताओं के अनुसार संसाधनों का विस्तार और संकुचन होता है ये विशिष्टाएं और ख्षमताएं संस्कृति के द्वारा प्रभावित होती है संस्कृति सभी ज्ञान और वस्तूओं का योग है जिने मनुष्य ने अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए उत्पन्न किया है काफी सीमा तक शोशनियता वैज्ञानिक खोजों और प्रोध्योगी की आविशकारों पर निर्भर करती है विज्ञान और प्रोध्योगी की संस्कृति के उत्पाद है संस्कृति की उपलब्धता नवी करणियता और विशेष्टाओं का विस्तार संसाधनों के आपूर्ति आधार को व्यापक बना रहा है संस्कृतिक कारक संसाधन को एक अन्य तरीके से भी प्रभावित करते हैं कुछ संस्कृतियों में पारित अंत्रीय सीमाओं में संसाधनों के उप्योग की एक अंतर नहत व्यवस्था होती है जिसमें प्रकृति को अपनी हानी को फिर से पूरा करने का समय मिल जाता है अनेक संस्कृतियां प्राकृतिक परिखटनाओं को जैविक न मानकर भावतिक मानती हैं और इसका शोशन इस सीमा तक करती हैं कि उनकी पुनह पूर्ति नहीं हो सकती। आधुनिक यूरोपीय संस्कृति इसी वर्ग की देन है। पहले प्रकार की संस्कृति पारितंत्र के संतुलन को बनाए रखती है तथा संसाधनों का संरक्षन करती है। इसके विपरीत दूसरे वर्ग की संस्कृति पारितंत्री ये संतुलन को बिगार देती है। और कभी-कभी संसाधनों का शोषण इस सीमा तक करती है कि स्वयम मनश्य का जीवन और विकास ही दाओं पर लग जाते हैं। स्थायत्व अर्थात टिकाउपन के आधार पर वर्गी करण। नवी करण या पुनरुत्पादन की क्षमता के अनुसार भी प्राकृतिक संसाधनों का वर्गी करण कर सकते हैं। नवी करण ये संसाधन प्राकृतिक रूप से अपना पुनरुत्पादन कर लेते हैं। जदि उनका संपून रूप से विनाश ना किया गया हो। वन और मचलियां इनके उदाहरण हैं। लेकिन अनवी करणिय संसाधनों में स्वयम पुनरूत पादन की ख्षमता नहीं होती। इसके उपलब्ध भंडार निश्चित होते हैं। जीवाश्म इन्धन अन्यखनिच आदि अनवी करणिय संसाधनों के उदाहरण है। इन दो बड़े वर्गों को अर्थात नवी करणिय और अनवी करणिय संसाधनों को प्रवाह और संसाधन या असमाप्य और समाप्य संसाधन या आपूर्ति और अनापूर्ति संसाधन भी क कुछ नवी करणिय संसाधन तभी तक नवी करणिय हैं जब तक उनका उपयोग प्रकृति द्वारा निर्थारित सीमाओं के अंदर विवेक पूर्ण ढंग से किया जाता है। उदारण के लिए भूमी जल तभी तक नवी करणिय है जब तक इसका उपयोग पुनर भरण सीमा से अधिक नहीं होता। इसी प्रकार वन भी नवी करणिय है यदि इसे उखाड़ा न गया हो और पुना उगने दिया जाए। अतिशोषण से मचलिया नदियों और जीलों से ही नहीं अपितु कुछ महासागरी ये क्षित्रों से भी नश्ट हो गई है। लेकिन कुछ नवी करणिय संसाधन ऐसे भी है जो क्रिया कलापों से नरपेक्ष रहते हुए सतत उपलप्थ है। सौर तथा ज्वारी ये उर्जा ऐसे ही संसाधन है। यही नहीं नवी करणिय संसाधनों का तंत्र जटिल और गत्यात्मक होता है। इस तंत्र के घटक परस पर क्रिया करते हैं। किसी एक संसाधन का उपयोग दूसरे को प्रभावित कर सकता है। इन संसाधनों का स्वरूप जाल जैसा होता है। अतह इनका विकास समन्वित विधि से नियोजित होना चाहिए। ना कि अकेले किसी एक संसाधन का। क्या है हमारी चारों ओर। संसाधनों का वर्गी करण। अभी आप सुन रहे थे ये वारता। वाचक थे अमिताब वर्मा। विशे संयोजक प्रफेसर रामजन शर्मा, विशे संपादन आरपी मिश्र, आलेक, एसकी शर्मा, नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यंकन सतीश्टलाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रसुत वंदना अरिमर्दन